इस इको सिस्टम में हम एक अपना किरबार है इस इको सिस्टम को हमने बचाना है लिहाद हमें क्या करना होगा दुबारा आर्गनिक अगरिकर्चर के तरफ जाना है किरे में खोड़े लगते हैं बीमारियां लगती है उसको कैसे कंट्रोल करें हम कहते हैं किम्याई सिप्रे न करें उसके लिए माहरीन यह तरीका अजाब किया है कि आप आगनिक शिप्रे बनाएं को दरत ने हम बीमारी के लिए इसका इंप आप कहां पैदा की लिए कि यह आर्टिमीजिया अफसंतीना यह आटिमीजिया के पिस्म है मतां बलती में इसे खख खंपा कहते हैं इसमें पुझरत नहीं असलाहियत रखी हुए कि इसका एक्स्टेक्ट आप इसका जूस निकाल के शिप्रे करेंगे कि कि इसका मुखफफ है बायो कंपोजिब लिक्विट यानि वह चीजें जो आप कहां मौजूद है उन चीजों से हमने अपने फस्म को बचाना है यह आर्टिमीजिया अफसंतीना अच्छा यह जो है इसे क्या सहत है आप लोग इसमन उर्दू में भी जो हैने इसमन कहता है इसमन इसमें इसमें भी जो हैना कुद्रत की तरफ से बेशमार फवाइद है जो आपके फसलों के नुसांदों चीरे है उसको बचाए यह आर्टिमीजिया की दूसरी किसम है यह आर्टिमीजिया तरफ से दूसरी को डिपल करें अधिया मेरी तीमा अच्छा यह जो है ना इसको खखुल ठीक है यह इसमें भी बड़ी सलाहेतर है यह एंटी फंगल है एंटी बेक्टेरियल है और बीमारियों को रोपने कि इसमें बरपूर सलाह जाते हैं उसके नीचे क्या है आया यह उस उसके बाद यह लहसन है यह इस पेस्टिसाइड का आर्गनिक पेस्टिसाइड का जूस है यह जो है ना लेहसन का अद्रक का वो है पोडर है वो पैस्ट है यह जो है आप घर में इस्तिमाल करते प्यास है यह जो है वो जो है ना निर्शेंग है उसके साथ जहना यह सिरका करना है और आप सीजन में देखेंगे कि इससे कितना असब होता है इसमें की कमी रह गई वह सिप का पोदा उसका जड़ या उसका पोदा शामिल करना है किसे अचमरिन उसमें उसमें भी बड़े अफवाइद है अभी आपको आप सब कर दोना हमारे मैरे माहीरे ईसको प्रक्तिकरी रचाएगे केसे प्रचाइब क्या यह इस कर दो कर दो कर दो प्रवार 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 प्रवा अज़ कामर ये फार्मर फिल्ड स्कूल में एक टापिक बीसेल के उपर हैं तो हम आज इसको इनके सामने तैर कर रहे हैं इसमें हमने आतमेजिया, सफूरा और ये लहसन, प्यास, मिल्चे अद्रक और ये सारी चीज़ें हमने इनके सामने रखा हैं और यहीं पर हमने काट के रहे हैं और इसमें आखिर में इनको कूट के पीज के हमने एक बाल्टी में प्लास्टिक के बाल्टी में डाला है और साथ हमने इसमें सिर्का डाला है, इंशालों चोवईस गंटा जब ये उसकी सारी जिज़ा उसमें एक्स्ट्रेक्ट हो जाएंगे, तो कर हम इसको छान एक मलमल की कपड़े से और फिर मजीद इसको सप्रे करने के तरह काने शाला कर लिंग को हम बतादे हैं कि दिता है भूल झाला कर लिंग की की कानें का शिर नहीत दिती हैं